नेता जी सुभाष चंद्र बोस का जन 23 जनवरी 1897 इस्वी को उडिसा राजी के कटक नामक नगर में हुआ था इनके पिता श्री जानकी नात बोस एवं माता प्रभावती थी कौन जानता था के ये नन्हा सुभाष बड़ा होकर नेताजी सुभाष चंद्र बोस बनेगा जो अपनी भारत माता की सुवतंतरता एवं रक्षा के लिए सब कुछ निवचावर कर देगा सुभाष बाबु ने अपनी प्रात्मिक शिक्षा कटक के प्रोटेस्टेंट स्कूल और राविन्शा कॉलिजिएट स्कूल में पूरी की लगभग इसी समय सुभाष बाबु के जीवन पर रामकृषन प्रमहंस और स्वामी विवेकानंद का परभाव पड़ा वो गरीबों के घरों में जाकर उनकी यथा संभव सहायता किया करते थे कहा गया है के होनहार वीरवान के होत चिकने पाथ इन में बच्पन से ही विलक्षन प्रतिभा दिखने लगी थी मैट्रिक पास करने के बाद सुभाष बाबू प्रेसिडेंसी कॉलेज में पढ़ने लगे साथ ही यूनिवर्सिटी ट्रेनिंग कोर में भी भरती हुए 15 सितंबर 1919 को वो उच्चे शिक्षा के लिए इंग्लैंड रवाना हुए और कैम्बरिज विश्वित त्याले में दाखला लिया इंग्लैंड में अपने पिता के आदेश अनुसार आईसीएस की तैयारी करने लगे और सफलता हासिल करने के बाद 1921 इसवी में वापिस हिंदुस्तान आए कलेक्टर के पद को ठुकरा कर सुभाष बाबु ने देश सेवा का संकल्प लिया और कलकत्ता के नामी वकील देश बंधु चितरन जन्दास को अपना गुरू बनाकर रास्ट्री आंदोलन में कूट पड़े 1921 इसवी में ही सुभाष बाबु भी अपने गुरू के साथ पहली बार गिरिफ्तार हुए और 1941 इसवी तक 11 बार जेल गए इसी बीच सुभाष बाबु ने कॉंग्रेस स्वैम सेवक सेना के कमांडर, आल इंडिया यूथ कॉंग्रेस के अध्यक्ष, आल इंडिया ट्रेड यूनियन के अध्यक्ष और कलकत्ता नगर निगम के मेर पत को भी सुशोभित किया फिर ब्रिटिश सरकार के विरोध में एवंभार्तिय स्वाधिंता अंदोलन के समर्थन में विभिन यूरोपिये देशों का दौरा करते हुए 1933 सीजवी में बर्लिन पहुंचे और भाशन दिया 1935 में पिता की मृत्यू के बाद सुभाश बाबू शो का कूल हो गए कॉंग्रेस कार्यकार्णी समीती की सभा में नहरू, किर्पलानी, सरोजनी नैडू, पटेल आदी प्रमुख नेताओं के साथ सुभाश बाबू ने कलकत्ता के उडबर्ण पार्क में भाग लिया फिर कॉंग्रेस के 51. अधिवेशन में हरीपूरा में उन्हें अध्यक्ष चुन लिया गया और 1949 में ही हरीपूरा प्रदर्शनी का उध्गाटन करते हुए सुभाश बाबू ने देश विदेश के संपूर्ण राजनीती की चर्चा करते हुए अंग्रेजी सत्ता के विरुद्ध रास्ट्रिय संग्राम शुरू करने का आहवान किया साथ ही गांधी जी से विचार विमर्ष भी किया अधिवेशन से लोटने के बाद कलकत्ता में लोगों की अपार भीर ने सुभाश बाबू का अभिननदन किया 1949 इसवी में कॉंग्रेश गोश्टी शडियंद्र के प्रतिवास स्वरूप सुभाश बाबू ने अपने सभापती पत को त्याद दिया इसी वर्ष उन्होंने फॉरवर्ट ब्लॉक का गठन किया 1940 इसवी में रामगड़ विरोधी सम्मेलन में पूरे जोश और खरोश के साथ ज्छंडा फैराया इसी प्रकार अंग्रेशों के विरुद्ध प्रचार के लिए दिल्ली प्रस्थान किये फलसरूप सुभाश बाबू को सैंक्ड़ों अनुयाईयों के साथ गिरिफतार कर नजर बंद कर दिया गया जहां वो किसी से नहीं मिलते थे केवल कुछ विश्वास पात्र लोगों से ही मिला करते थे जिन में शियर इमाँ भाई शरत बोस और मेर सिदीकी प्रमुख थे जनवरी 1941 इसवी में पूरे देश में आग की तरह हवर फैल गई के सुभाश बाबू घर से एक आएक गैब हो गए है सुभाश बाबू भेस बदल कर पिशावर होते हुए काबुल फिर रोम और बर्लिन पहुँचे मिस्टर क्रोगनर के नाम से जर्मनी में प्रवेश किया और पंडुबी से सिंगापूर पहुँचे चार जुलाई उननीस सो तैतालीस इसवी में सिंगापूर में आजाद हिंद फौश के नेतरित्त का भार रास बिहारी बोस ने सुभाश बाबू को सौपा अब सुभाश बाबू आजाद हिंद फौश के द्वारा अंग्रेजों के विरुध लड़ाई की तैयारी में लग गए और हिंदुस्तानियों को अंतिम मुक्ती युद्ध अभ्यान में शामिल होने का आवान किया सिंगापूर में जंडा फैराया और आजाद हिंद सरकार का विधिवत गठन किया जिसमें जहांसी कीरानी लक्ष्मी बाई के नाम पर एक स्तिरियों की सैनिक तुक्डी भी थी जिसमें अंग्रेजों के विरुध युद्ध का प्रशिक्षन दिया जाता था सुभाष बावु से बाल सेना के किशोर युद्धा अस्तर गठन कर देश की आजादी के लिए आत्म संकल्प किया आजाध हिन सरकार की अस्थापना के बाद ब्रिटेन और अमरीका के वुरुध युद्ध की घोशना की नौ देशों ने इस सरकार को सुईकार कर लिया फौज युद्ध करती हुई आगे बढ़ती चली गई और कई जगह भारत की सीमाओं में घुसकर तिरंगा जंडा फैरा कर आजाधी घोशित की गई इस तरह पूरे देश में आजाधी की एक लहर दोड़ गई ये सुभाश बाबू की अंतिन तस्वीर है जिसमें वो सिंगापूर में हवाई जहाद से उतर रहे हैं इसके बाद उनकी कोई भी तस्वीर उपलब नहीं है क्योंकि 17 अगस्त 1945 को नेता जी हवाई जहाद से रवाना हुए और इसके बाद 22 अगस्त 1945 को तोकियो रेडियो ने ये दुखत समाचार सुनाया के हवाई दुखतना में नेता जी का निधन हो गया एक बाद जानते हो नेता जी के साथ जिन लोगों ने काम किया उनमें बहुतों हमारे राज बिहार के भी थे और उनसे नेता जी के विशे में कुछ जाने देखो, आज हम आप लोगों को नेता जी के बारे में बताना चाहता हूं मैं पहली जफे मैंने नेता जी को उनी सवत्य तालिस में देखा था नेता जी देखने में बहुत लंबे चोड़े भडा मूशे की तरह उनका मूँ होता था उन्हों ने पहली जफे जब वो सिंधापूर आए थे तो हम ने उनको देखा था उस वक्त मेरी उमर देश साल की थी, मैं भी फॉजीब अफसर था इंडियन आर्मी में नेता जी ने क्या किया, नेता जी ने हमारे आँख को खोल दिया नेता जी ने कहा कि ये को देश आज हमारा गुलाम है और गुलाम होने में तुम उनको मदद करते हो जब जनता खड़ी होती है आजादी के लिए तो बिटिश ओडर देते हैं गोली मालनों के लिए और वो फॉजी को पुलीस को लाते हैं और यही नहीं तुमको वो बाहर भेशते हैं, मलाया भेशते हैं, सिंगापूर भेशते हैं, थाइलेंड भेशते हैं, इरान, इराक भेशते हैं तो उन लोगों को भी तुम गुलाम बनाओ जब नेता जी ने ये कहा, तो फोजी आदमी जो है वो सुरा साधा होता है, उसका आग खुल लिया, उसने का भई अंग्रेश तो अभी ज़क हमको बेवकू बना रहा था नेता जी सुवाश अंदर भोष के साथ मेरा संपर्क उने से 38 में हर पुरा कॉंग्रेश अधिवेशन के समय में हुआ था स्वामी सहजानन सहस्वपी के साथ उसके बाद हम नेता जी के नजदीक हो गए और नेता जी के समाजबादी विचार पग्रितिसील कार्ब और देश में सोसित गरीब जनता को रहत देने के लिए देश में समाजबादी सरकार बनाने की उनकी नीती है मुझे पसंद आई और मैं उनके साथ हो गया बिदार्थियों को यह पराबर कहा करते थे कि जो आज की बिदार्थियें ब्याण का नागरिक होगा ओर पंसो का वो देश का बनानी होगा देश की हर चीज को समंझना चाहिए और देश की कोई भी जोजना सफ़र नहीं हो सकती है जब तक बिदार्थियों आर जुबक उस कि देश आजाद हुआ हंग्रेजों पर यह असर पर आके हिंदुस्तान में अब हमसासन नहीं कर सकते हैं, हिंदुस्तानी बगावत पर पुट गये हैं बच्चो एक बात जानते हो, जब अजाद हिंद फोज का कसन हुआ था, उस समें एक गाना भी बना था कदम कदम बढ़ाये जाओ, कुसी के भीत गाये जाओ, जिंदगी है काउम की, काउम पर निकाये जाओ, एक आना सूनकर अजाद हिंद फोज के नजवाना जोश और खुरूश के साथ आखरी दम तक लगते रहे क्ज़च़ कि लगते हैं की पडा मिढूब थार की की लगता है varied रहे हैं के रहे जाओ स्वां की आखरी जा कि अजवाना रिफेखा उलम है 1.5 हम बडाना जवाना झाह Ride क्पार व काह करें दम फोजी है, का ये जदंड़ हैं पुझे टाड़े जाड़े उड़ कीश जो बुझेंट